मेश आज आपका मन छुट्टी मनाने का है, किन्तु इस मूड के कारण जो जरूरी काम है, उसे अंदेखा ना करें, काम को जितना अटालेंगे उतना ही आप पर काम का भार बढ़ता जाएगा जो की भविश्य में परिशानी उत्पन कर सकता है, रिष्टेदारों से मेल जोल प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज काम में मन नहीं लगेगा, किन्तु आज लापरवाही ना करें, कुछ समय से चला आ रहे काम आज संपन हो सकता है, लब, प्रियजनों के साथ आज बाहर घूने का प्रोग्राम बन सकता है, रिष्टेदारों से मिलने का मौका मिलेगा ह स्वास्थे सामानने रहेगा, यदि किसी रोग से जोच रहे हैं तो थोड़े और प्रयास करने की आवश्यक्ता है, जल्धी रोग से निजात मिलेगा प्रिषा आज का दिन मिश्रित फलगाई रहेगा, परिस्थिती में यदि कोई परेशानी बनी हुई है तो वह जल्धी हल हो जाएगी, अपने मन में कोई नकार आत्मत भाव ना आने दे, काम में पूरा फोकस बनाए रखे, व्यवसाय के लिए आज का दिन बहुत लाबका इसका पूरा फायदा उठाए, परिस्थिती में अपने आपको स्थिर बनाए रखे, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में अपने आसपास के वातावरण की नकार आत्मता के कारण निराश नहों, अपने प्रयास में कोई कमी ना होने दे, लब, आज रिष्टों से संबंधित कोई मत्वपूर्ण निरणय ना ले, उचित समय का इंतजार करें इल्थ, अच्छी सेहत बनाए रखने के लिए आपको निरणतर प्रयास करने की आवश्यक्ता है, अपनी रोब प्रतिरोधक्षमता बढ़ाए नहीं, तो बदलते मोसम में रोब परिशान करेंगे, मिथुन आज किसी नए व्यक्ती से मिलना हो सकता है, जो निजी एवं व्यहसारी रूप में आपकी सहायता करेगा, कुछ पुराने रिष्टे यदि दूर जा रहे हैं तो निराशना होनिस में भी आपकी ही भलाई है, यदि किसी चीज को जकर के रखने का प्रयास करेंगे तो दरदापको ही होगा, अपने आपको परिस्थतियों के अनुसार ढालने का प्रयास करें, बदलाव जीवन का एक अहम हिस्सा है और यह आपके लिए भी हितकारी है, धना लाब के अफसर बन रहे हैं, विदेश यात्रा होने के असार है, घर में खूशियों का माहौल रहेगा, प्रोफेशन, काम से संबंधित विदेश यात्रा के योग बन रहे हैं, प्रांग सफर हो सकता है जो आपके ल पुराने रोग से जल्धी निजात मिलेगा, किसी नई चिकित सा बध्धती से लाब होगा, करका आज का दिन सामान में रहेगा, परिस्थिती अनुकूल रहेगी, पुराने किये हुए निवेश से धन लाब के योग हैं, कि हुई मियनत फल लाएगी और उन्नती का मान प्र सायता ना करें, इससे किसी का भला नहीं होगा, मदद उसकी करें जो उसके योग्य हो, रिष्टों में आपके जीवन में कई खुशियां हैं, उन्हें सजोए, किसी रिष्टेदार या प्रियाजन पर अपने आपको इतना नियोचावर ना करें कि वे आपका मत्व ही भूल जाए, आज किसी नए रोमांटिक रिष्टे का आपके जीवन में आगमन हो सकता है, प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आपको प्रशन सामिलेगी, साजेदारी में व्यवसाय कर रहे हैं तो परेशानिया जल भी हल होंगी, आज आपकी सलहा किसी के लिए बहुत मत्वपूर साबित हो सकती है, अपने व्यवहार में नम्रता बनाएं रखे, लब, प्रेमी के साथ अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा, रिष्टों में आज मधूरता बनी रहेगी, अविवाहितों के लिए आज कोई अच्छा रिष्टा आ सकता है, हेल्थ, स्वास्थिय अच्छा रहेगा, आपका साथ देगा, अच्छी सिहत के लिए की गई मेहनत फल देगी, अपने खान पान और विचारों में सहम बर्टे सिंभा आज का दिन अच्छा रहेगा, किसी नए काम की शुरुआत करने के लिए आज का दिन शुद है, परिस्थिती अनुकूल बनी हुई है, किन्तु लापरवाही ना करे नहीं तो नुक्सान भी हो सकता है, आज दान अवाश्य करे किन्तु ऐसे व्यक्ति को जिसे जरू आज पूरत हो, आपकी सलहा बहुतों के काम हैगी, इसलिए अपनी बात्कने से जिजटना करें, प्रोफेशन, बास आपके काम से खुश होंगे और आपकी सलहा की प्रशंसा होगी, सकर्मियों के आज पूरा स्योग मिलेगा, लब, आपके जीवन में कोई नहीवक्त स्वा अच्छा रहेगा, किन्तु एक अच्छी दिन चर्या, और उचित खान पान का पालन करना भी आवश्यक है नहीं, तो रोग ब्रसित हो सकते हैं। निकालें और अपनी देख भाल करें। जितना समय आप अपने आपको देंगे उतना ही शांत्मसूस करेंगे। प्रोफेशन, कार्यक्षेत्र में आज फोकस की कमी नहीं है, लेकिन स्वास्थ्य के कारण डेडलाइन पूरी करने में कठिनाई हो सकती है। लब, रिष्टों में अपनी भावुकता के कारण आपको दूसरों को समझने में बहुत सहायता मिलेगी। निजी रिष्टों में कोई दिखावा ना करें गेल्थ। स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मेडिटेशन और आध्यात्मित साधना के साथ साथ कोई शारी रिक्वयायाम जैसे योग भी अवश्य करें। तुला आपकी समवेदंशी इलता आपके लिए और दूसरों के लिए भी एक वरदान है क्योंकि इसकी मदद से आप दूसरों का समझ कर उन्हें अच्छे प्रकार से गाइड कर सकते हैं और आपकी सलहा से प्रसन्नता मिलती है। यगी किसी ने आपको दुरक पहुचाया है तो उसे आज माफ कर दे। इससे आपका मन हलका हो जाएगा। सामाजिक मेल जोल से कत्रा हैं नहीं। यह आपके लिए लाबदायक रहेगा। प्रोफेशन यदि आज किसी से सकती बरतनी पड़े तो जिजक ना करें। यह भी आवश्यक है। लब आपका फैसला सबके लिए अच्छा रहेगा। परिवार में खूशियों भरा माफ पॉल रहेगा हिल्थ। अल्टरनेटर चिकित सा पध्धती से लाब होगा। अमाव किसी निर्णय को लेकर परिशान ना हो। उसके बारे में पूरी जानकारी मिलने तक का इंतजार करें अपने मन की आवाज अवश्य सुने। आज अपने मूर स्विंग पर नियंत्रन रखें। आज भावनाओं की अथिकता रहेगी जिस कारण आज लिया हुआ निर्णय ग से जोड़े किसी मामले में दुविधा में हैं तो अपने सीनियर से सलहा करें। लब परिवार अजनों के साथ समय विताने का मौका मिलेगा। विवहा संबंधित कोई निर्णय लेने से फ्ले पूरी तरह से जाच कर ले। पूरी जानकारी मिलने पर ही कोई निर्णय आपको लाब होगा। धनु आज का दिन सामान में रहेगा। कार्यक्षेत्र में फोकस की कमी रहेगी किन्तु आपकी उर्जा बहुत सुन्दर बनी हुई है। किसी एक सपर्द से सलहा कर अपनी उर्जा ओचित गिशा में लगाएंगे तो बहुत जल्द अच्छे फल मिले सामाजित में जोल बढ़ेगा जिससे लाब होगा। किन्तु इन सब में अपनी सेहत को नजरंदाज ना करें। अपने लिए भी थोड़ा समय अवाश्य निकाले। प्रोफेशन नौकरी की तलाश में है तो आज सफलता अवाश्य मिलेगी। यदि नौकरी आपकी मन मर्जी की ना हो तो भी उस पर सोच विचार किये बिना उसे जाने ना दे। लब यदि अविवाहित है तो किसी नए व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जिससे भम्यश्य में अच्छे संबंथ बन सकते हैं गेल्थ। यदि किसी रोग से परिशान है तो उसके लिए अल्टरनेट्य चिकित्सा पध्धती से लाग मिलेगा। मकर आज थोड़ा समय अपने लिए अवाश्य निकालें और अपने आने वाले जीवन की रा और लक्षे का निरधारन करें। प्रोफेशन आज काम में मन नहीं लगेगा। अपना फोकस बनाए रखें। यदि अपने काम से संतुष्ट नहीं है तो वह काम करें जिसमें आपको खुशी मिलती हो। लब परिजनों के साथ आज बाहर घूने का प्रोग्राम बन सकता है। बच्चों के साथ अच्छा समय बिताएंगे हेल्थ। अच्छे स्वास्थे के लिए अपने प्रयास करते रहें। रिकी, प्रानिक हीलिंग, चक्र हीलिंग आदी चिकित साओं से लाभ होगा। कुम्भा आज का तिन फलदाई रहेगा। आपके आईदियाज और प्लांस जल भी लागू हो पाएंगे जिस कारण आपकी मान प्रतिष्ठा में भी व्रग्धी होगी। काम में आपका फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है लेकिन इसके चलते अपने परिवार और निजी जीवन की जिम्मेदारियों को अंदेखा ना करें। उनकी और भी फ्यान दें। किसी परिवार जन के साथ व्यापार करने का सोच रहे हैं तो अच्छा रहेगा। आज सामाजिक मेल जोल में किसी ऐसे व्यक्ती से मुलाकात हो सकती है जिससे आपके अच्छे घरे संबंथ बनेंगे। प्रोफेशन आज काम में आपका फोकस बहुत सुन्दर बना हुआ है। दास और स्वकर्मियों से प्रशन सामिलेगी। किन्तु सफलता के लिए बहुत मेहनत भी करनी पड़ेगी। लब प्रियजनों के साथ आज थोड़ा समय अवाश्य बिताएं। उनसे आपको पूरा स्योग मिलेगा। उनकी जरूरतों को अंदेखा ना करें एल्थ। स्वास्थ्य आज अच्छा रहेगा। किसी व्यायाम आदी का नियमेत रूप से पालन करें। इससे ना केवल सेहत में सुधार होगा बलकी मन में भी शांती रहेगी। किसी और के दृष्टी को अंसे देखने का प्रयास करें। आपको एक अलगी तस्वीर दिखेगी। प्रोफेशन, कार्यक शेत्र में आज किसी बात से समझ पौता ना करें। वही करें जो आपको उचित लगता हो। धनलाब के योग हैं। लब, प्रियजन से आज किसी बा किसी की बात को दिल पर ना लेकि इससे आपके स्वास्थ्य की हानी हो।